आवाज़ सुनाई दे रहा है? जी, लगभग सभी को सुनाई दे रहा होगा। तो ये है मेरे घर का आवाज़, कितना शोर करता है ना। तो चलिए शोर को करते हैं शांत और शांत मन से बना देते हैं सब्जी। तो हेलो दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ कद्दू की सब्जी घरेलू स्टाइल से। अगर इस तरह से आप कद्दू की सब्ज़ी बनाएंगे ना तो एकदम चाट का स्वाद आने वाला है आपको और आपके बच्चे पक्का खा लेंगे। तो चलिए बनाते हैं आज हम कद्दू की सब्ज़ी एकदम नए तरीके से। देखिए एकदम पीसेस इसके खड़े खड़े हैं और ये अच्छी तरह से पक चुका है। इसे हमें स्लो फ्लेम पे ही पकाना है, हाई फ्लेम पे नहीं पकाना है। मैं इसकी थोड़ी सी प्लेटिंग करके आप लोगों को दिखा देती हूँ। देखिए इसके पीसेस कितने बड़े बड़े हैं। तो दोस्तों करना कुछ नहीं है, बस कढ़ाई में तेल को गर्म करना है। तेल जब गर्म हो जाए तो इसमें हम पंचफोरन डालेंगे। मेथी, अजवाइन, मंगरेल, सौंफ और जीर जीरा और पीला सरसों, सारे मसाले तड़के मतलब पंचफोरन हम आधे चम्मच से आधा आधा डालेंगे। यहाँ दो चम्मच हम बारीक कटा हुआ लहसुन डालेंगे। और यहाँ पर हम मैंने छः से सात हरी मिर्च ली है लंबे आकार में काट कर। ये मेरी हरी मिर्च है ना, तीखी नहीं है, इसलिए मैंने इसे ज़्यादा इस्तेमाल किया है। अब इन तड़कों को हमें हल्का गोल्डन होने तक भून लेना है, पंचफोरन और लहसुन मिर्च को। यहाँ पर देखिए मैंने कद्दू को, कद्दू के छिलके को निकाल लिया है, इसके मैंने पीसेस भी काट लिए हैं, इसको मैंने धुल कर ले लिया है। अब इस सब्ज़ी को हमें कढ़ाई में डाल देना है और इसे हमें अब मिक्स कर लेना है। सब्जियां अच्छी तरह से मिक्स हो रही हैं और ये पंचफोरन की खुशबू मेरे किचन में चारों तरफ फैल चुकी है इत्र की तरह। अब इसे मैंने ढक दिया है और स्लो फ्लेम पर इसे हमें पाँच मिनट तक पकाना है ताकि हमारी सब्जियां थोड़ी नरम हो जाए। देखिए सब्जियां थोड़ी सी नरम हो गई हैं। अब स्लो फ्लेम पर ही इसे उलट पुलट देते हैं, नीचे के भाग को ऊपर और ऊपर के भाग को नीचे कर देते हैं। यहाँ डालना है हमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, नमक डालेंगे हम स्वाद के अनुसार। अब यहाँ पर डालते हैं हम आधा चम्मच धनिया पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे एक चौथाई चम्मच, भुना हुआ जीरा पाउडर एक चौथाई चम्मच। अब यहाँ डालेंगे आधा चम्मच हम अमचूर पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला। आप किसी भी गरम मसाले का इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ जाएगा आधा चम्मच चीनी, मैंने बड़ी वाली चीनी ली है, आप पिसा हुआ चीनी के पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या छोटे वाले चीनी का भी। अगर आप चीनी नहीं खाना चाहते हैं तो इसकी जगह आप गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इन सारे मसालों को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर देना है ताकि ये मसाले हमारे अच्छी तरह से पक जाएं। जब ये सारी सब्जियां अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं मसालों में, अब यहाँ पर हम फ्लेम स्लो करके छोड़ देंगे बीस से पंद्रह से बीस मिनट तक के लिए पकने के लिए। स्लो फ्लेम पर ना ये टाइम तो लेगा बीस से पच्चीस मिनट, मगर एकदम अच्छे से पक जाएगा, अंदर तक कच्चापन बिल्कुल भी नहीं रहेगा। बीच में मैंने इसे दो बार चला लिया था। अब ये मैं तिबारा चला रही हूँ, इसे उलट पुलट देते हैं थोड़ा। ये देखिए अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब मैं इसे फॉक की सहायता से, काटोली चम्मच की सहायता से कोच कर दिखाती हूँ। देखिए कितना अच्छी तरह से गल गया है। देखिए एकदम इसका कद्दू का पेस्ट बन जा रहा है, जिस तरह से आलू का पेस्ट बन जाता है उसी तरह। और खाने पे एकदम चाट का स्वाद इसमें आने वाला है आपको। ये दाल चावल और रोटी के साथ और पूड़ी पराठे के साथ खाएंगे ना तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। ख़ास तौर से रोटी या फिर पूड़ी के साथ खाइए। यहाँ मैं प्लेटिंग कर रही हूँ। देखिए पीसेस कितने बड़े-बड़े हैं। तो इस तरह से मेरा kaddu ki sabji बनकर तैयार हो चुकी है। अब यहाँ पर धनिया की पत्ती से हमें थोड़े से सजा देने, गार्निश कर लेने हैं। देखने में इतना सुंदर है तो खाने में कितना सुंदर होगा, खुद ही अनुमान लगा लीजिए। और इसी तरह से आप भी सब्जी बनाइए। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब।